बागेश्वर धाम में महाशिवरात्रि पर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की अगुवाई में सामूहिक विवाह कार्यक्रम होने जा रहा है, जिसमें 121 जोड़े शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं। विवाह कार्यक्रम की तैयारी जोरों शोरों से चल रही है और हमारे संवाददाता शिवेंद्र शुक्ला ने तैयारियों का जायजा लिया।
इस समय हम हैं छतरपुर जिले के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बागेश्वर धाम, जो कि इस समय पूरे देश में अपनी धूम मचा रहा है, अपनी श्रद्धा और आस्था का केंद्र बना हुआ है। यहाँ पर छह दिवसीय कार्यक्रम है जिसमें 121 निर्धन और असहाय बेटियों का विवाह भी कराया जा रहा है। इसके अलावा इन छह दिनों लगातार विभिन्न सांस्कृतिक और धार्मिक आयोजन चलेंगे। ये जो स्थल आप देख रहे हैं ये विवाह स्थल है। यह यहाँ पर तैयारियां शुरू हो चुकी हैं जोर शोर से। 18 तारीख को यहाँ पर 121 निर्धन कन्याओं के विवाह कराए जाएंगे और ये निर्धन कन्याएं न सिर्फ छतरपुर ज़िले की हैं बल्कि आसपास के क्षेत्र से ऐसी कन्याओं को इसके लिए चुना गया है जो कि कहीं ना कहीं से इस असहाय स्थिति में हैं, जिनके परिजन उन्हें आ, उनका विवाह नहीं करा पा रहे हैं या ऐसी परिस्थिति है कि उनके परिवार में कोई भी नहीं है और उनको इस समय उन्हें विवाह की ज़रूरत है। तो इस यहाँ पर बागेश्वर धाम में ये पूरा मैदान आप देख रहे हैं, लगातार तैयारियां चल रही हैं। यहाँ पर ये पूरा जो क्षेत्र है ये पूरा सजाया जा रहा है, चारों तरफ यहाँ पर कैंपस को बंद कर दिया गया है। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये वो यहाँ पर कलश रखे जाएंगे, साथ ही साथ यहाँ पर विवाह के फेरे होंगे, मंत्रोच्चार होंगे। और इसके अलावा ये जो पूरा ग्राउंड आप देख रहे हैं, इस पूरे ग्राउंड में 121 जो वर और वधू होंगे और इसके अलावा उनके परिजन भी होंगे। तो इनके लिए बाकायदा रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की एक निश्चित सीमा थी, उस रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में 121 लोगों को चुना गया है और अब 18 तारीख को धूमधाम से यहाँ पर उनका विवाह संपन्न कराया जाएगा। जो सूचना मिली है उसके अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी इस विवाह समारोह में शिरकत करेंगे और उन 121 कन्याओं को अपना आशीर्वाद भी प्रदान करेंगे। साथ ही साथ महाराज पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से भी वो आशीर्वाद लेंगे। कैमरामैन सुरेंद्र के साथ शिवेंद्र शुक्ला, बागेश्वर धाम, छतर।